हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका Pathshala Rishikesh के यूट्यूब चैनल पे। सबसे पहले आपको नववर्ष की हार्दिक शुभकामनाएँ, happy new year to all, है ना। तो हमारी जो एमसीक्यू सीरीज़ चल रही है Static GK की, उसी का ये अगला पार्ट है। आज का मोस्ट इंपॉर्टेंट स्टैटिक पार्ट ये होने वाला है क्योंकि काफ़ी अच्छा लगेगा आपको, क्योंकि इसमें चाहे आप एसएससी एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं, UPSC CDS की तैयारी कर रहे हैं, railway, bank, UKPSC, UKSSSC, इन सभी एग्जाम्स की अच्छे से तैयारी हो पाएगी। आपने अगर थोड़ा भी पढ़ा हुआ है तो आप ये स्टैटिक पार्ट आराम से कर सकते हैं। आपको क्या करना है, क्वेश्चन फटाफट पढ़ के आंसर सोच लेना है। अगर आपको लगता है कि कोई नया क्वेश्चन कोई नया है तो आप उसे डेटाबेस में अपने ऐड कर सकते हो या नोट कर सकते हो, ठीक है। उसके बाद क्या है कि देखिए, Pathshala Rishikesh के ऑफलाइन बैचेज स्टार्ट हो गए हैं तो आप इनरोल कर सकते हैं। हम चलते हैं अपने क्वेश्चंस की तरफ। कोशिश करेंगे कि आप हम इसे जल्दी करें और आपको इससे एडिशनल जानकारी मिलती हुई चले। पहला क्वेश्चन है कि पनामा नहर का निर्माण किस वर्ष हुआ था, है ना। पनामा नहर की बात हो रही है। पनामा नहर आपको क्या करती है, अटलांटिक महासागर को पैसिफिक ओशियन से जोड़ती है, है ना, पैसिफिक ओशियन से जोड़ती है। तो उसका निर्माण किस वर्ष हुआ था, ये वाली बात है। चार ऑप्शन आपके सामने हैं। आपने स्वेज कैनाल सुना होगा, इसी तरह से पनामा कैनाल है। चार ऑप्शन में से इसका आंसर है 1914, यानी कि फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के टाइम की ये बात है। इसके बारे में थोड़ी सी डिटेल आप यहाँ पर देखिए। पनामा नहर का निर्माण 1881 ईस्वी में प्रारंभ हुआ था और 15 अगस्त 1914 को इसे आवागमन के लिए खोल दिया गया। जो ये वाली बात है, यही इसका आंसर है, ध्यान देना है। कहाँ पर 77.1 किलोमीटर की है। यह एक पोत शिप कैनाल है जो अटलांटिक को, देखिए जो क्वेश्चन का आंसर है उसके साथ एडिशनल जानकारी आज मैंने रखी हुई है और आपको बड़ा आनंद आएगा अगर आप इसे देखेंगे। क्या है, अटलांटिक महासागर को प्रशांत महासागर से जोड़ती है, ठीक है। ये वाली बात क्लियर हुई होगी। और अगर पीछे वाला आंसर देख लें तो मैंने आपको मैं बता चुका हूं कि इसका आंसर 1914 है, ठीक है। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। विश्व में सबसे लंबी महाद्वीपीय RAILWAY कौन सी है? मतलब अगर हम इसमें कॉन्टिनेंट वाइज जाएं और ये देखें कि इसमें सबसे लंबा RAILWAY मार्ग कौन सी रेल का है, कौन सी ट्रेन का है, जिसके बारे में यहाँ पर है, तो आप देखेंगे कि चार ऑप्शन आपके सामने हैं। Canadian Pacific railway, trans Siberian railway, trans Atlantic railway, Canadian national railway. इसका आंसर हो जाएगा ट्रांस साइबेरियन RAILWAY, है ना। रशिया वाले पार्ट को जो एशिया में है उसे हम साइबेरिया नाम से जानते हैं। तो इसके बारे में थोड़ी सी डिटेलिंग जान लेते हैं। विश्व में सबसे लंबी महाद्वीपीय RAILWAY ट्रांस साइबेरियन RAILWAY है, जो मंगोलिया, चीन, उत्तर कोरिया तथा तक अपने RAILWAY नेटवर्क का प्रसार कर विश्व की महाद्वीपीय RAILWAY में प्रथम स्थान रखती है। ये वाली बात आपको ध्यान रखनी है। इसे कहा गया है RAILWAY ट्रांस साइबेरियन RAILWAY, है ना, ट्रांस साइबेरियन है, ये वाली बात ध्यान रखनी है। मंगोलिया, चीन। और कितने किलोमीटर की है, तो 9441 किलोमीटर है ना। आपको ये एनसीईआरटी का डेटा के हिसाब, डेटा के हिसाब से बताया गया है, तो चीज़ें यहाँ पर आपको नोट कर लेनी है। आगे चलते हैं। भारत द्वारा अंटार्कटिक में स्थापित प्रथम अनुसंधान स्टेशन का नाम क्या है?
अंटार्कटिक की बात की जा रही है, आप जिसे अंटार्कटिका भी कहते हैं, यानी कि हमारा जो सातवां महाद्वीप आप कहोगे जो अंटार्कटिका है, जो दक्षिण में है, उसके बारे में। वहाँ पर जो रिसर्च सेंटर हैं उसमें से भारत द्वारा स्थापित पहला कौन सा रिसर्च सेंटर है? पहले की बात की अग्निहोत्री है, दक्षिण गंगोत्री है, आर्यभट्ट है, मैत्री है। तो सही आंसर हो जाएगा मैत्री। आप में से कई लोगों को पता होगा कि ये 1883 में इस्टेब्लिश किया गया था। जरा पढ़िए और ये डेटा आपके काम आएगा। भारत द्वारा अंटार्कटिक में दक्षिण गंगोत्री नामक स्टेशन की स्थापना वर्ष 1983 में सर्वप्रथम की गई थी। उसके बाद वर्ष 1988-89 में मैत्री नामक, तो तीन मिलेंगे आपको, देखिए दक्षिण गंगोत्री मिलेगा, मैत्री मिलेगा और द्वितीय स्टेशन की स्थापना की गई। भारती, एक तीसरा स्टेशन भी है भारती, जिसकी स्थापना की जा रही है। तो ये कुछ बातें हैं जो आप इस मामले में ध्यान रख सकते हैं, ठीक है। उम्मीद करता हूँ कि आपको ये सेशन पसंद आ रहा होगा। अगर पसंद आ रहा है तो आप सब्सक्राइब कर सकते हैं और वीडियो को लाइक भी कर सकते हैं। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। पूरी तरह से Static GK है, हिस्ट्री, पॉलिटी, ज्योग्राफी आपको टोटल इसमें देखने को मिलेगी। करगम कहाँ का लोक नृत्य है? तो देखिए मैंने बात की थी कुछ टाइम पहले कि कुछ डांस होते हैं, जो डांस होते हैं उन्हें हम या तो फोक डांस में और हम उन्हें क्लासिकल डांस में बांट देते हैं, ठीक है। क्लासिकल और फोक में बांटते हैं, क्लासिकल और फोक में बांटते हैं। तो फोक डांस लोक नृत्य है, करगम कहाँ का लोक नृत्य है, ये वाली बात बताई गई है, ठीक है। तो देखिए ये वाला क्वेश्चन मैं आपके लिए छोड़ दे रहा हूँ क्योंकि ये बहुत ही आसान क्वेश्चन है जिसको आप बता सकते हैं। आपको बताना है कि करगम का लोक नृत्य किस राज्य का लोक नृत्य है, ठीक है। बहुत ही आसान क्वेश्चन है ये। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा भारतीय लोक नृत्य है, कौन सा लोक नृत्य है? तो मैं फिर से कहूंगा कि फोक डांस की बात की है मैंने और क्लासिकल डांस की बात की है, ठीक है। तो क्लासिकल, क्लासिकल को कहते हैं शास्त्रीय नृत्य और फोक को कहते हैं लोक नृत्य, है ना। क्लासिकल डांस में होता क्या है कि इसमें एक पर्टिकुलर समय, एक राग, एक विशेष मुद्रा, एक आभूषण जरूरी होता है और उसको उसी में परफॉर्म किया जाता है, ठीक है। जबकि फोक डांस में ऐसा कुछ होता नहीं है। तो मैं आपको बताऊं कि जैसे अगर हम, अ, कथकली की बात करें तो केरला का है, मोहिनीअट्टम की बात करें फोक डांस केरला का है, मणिपुर मणिपुर का है, और गरबा जो है ये गुजरात का है, और एक ये कैसा डांस है, लोक नृत्य है, ठीक है, है ना, फोक डांस है। आगे चलते हैं। निम्नलिखित का मेल करें तो फोक डांस से मैंने लगभग सारे ही क्वेश्चन ले लिए हैं ताकि आप अच्छे से रिवाइज कर पाएँ। आठ ही हमारे यहाँ क्लासिकल डांस होते हैं, उनमें से कुछ ये रहे तो बड़ा आसान हो जाएगा। भरतनाट्यम को आप तमिलनाडु कह देंगे, कुचिपुड़ी जानते होंगे आंध्र प्रदेश, कथकली केरल की, कथकली केरल की, उड़ीसी उड़ीसा की, ठीक है। इस तरह से आप इसे मैच कर सकते हैं। सस्ता क्वेश्चन है, देखिएगा। निम्नलिखित में से किसका मिलान सही नहीं है? तो डेज एंड डेट का क्वेश्चन है, अगर आपने पढ़े हुए हैं तो आपको याद होगा। विश्व एड्स दिवस किसका मैच सही नहीं है, ठीक है, ये पूछा है, मतलब मैच करने के लिए नहीं है, मैच किए हुए हैं, आपको बताना है कि कौन सा सही से मैच नहीं है। वर्ल्ड टीबी डे है ना, ट्यूबरक्लोसिस डे कब मनाया जाता है? 24 मार्च को मनाया जाता है, सही है भाई। शस्त्र सेना झंडा दिवस, झंडा दिवस 8 दिसंबर लिखा है, कब मनाया जाता है? 7 दिसंबर को। विश्व एड्स दिवस मनाया जाता है 1 दिसंबर को।
मानव अधिकार दिवस है ना, ह्यूमन राइट्स डे मनाया जाता है 10 दिसंबर को। तो इस तरह से जो आंसर हो जाएगा वो ये हो जाएगा, क्योंकि ये सही से मैच नहीं था। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। वित्त आयोग फाइनेंस कमीशन के बारे में ये क्वेश्चन है कि वित्त आयोग क्या करेगा, वित्त आयोग क्या करता है। कॉन्स्टिट्यूशन का सवाल है, जिन्होंने भी पढ़ा होगा, अगर आपको आर्टिकल 280 के बारे में जानकारी है, 280 के बारे में अगर जानकारी है तो आप ये बता पाएंगे। वित्त आयोग पंचवर्षीय योजनाएं बनाता है, मौद्रिक नीति तैयार करता है, केंद्रीय सरकार के कर्मचारियों के वेतन में संशोधन की सिफारिश करता है, संसाधनों के केंद्र और राज्य के बीच बंटवारे पर निर्णय लेता है। तो आंसर बड़ा आसान है, प्रेसिडेंट हर पाँच वर्ष के लिए वित्त आयोग का गठन करता है और संसाधनों के केंद्र और राज्यों के बीच बंटवारे को उसकी एक योजना बनाता है, पॉलिसी बनाता है। देखिए अगेन एक मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपने फार्मिंग जो लॉज हैं उसको, फार्म के जो लॉ हैं उसको कैंसिल करते देखा होगा, सरकार ने अभी अनाउंस किया है कुछ समय पहले ही, और किसान बहुत समय से इसके बारे में आंदोलन कर रहे थे। उनकी एक बहुत ही डिमांड है न्यूनतम समर्थन मूल्य के बारे में, जिसे हम कहते हैं एमएसपी, है ना, मिनिमम सपोर्ट प्राइस कहा जाता है, खाद्यान्नों का न्यूनतम समर्थन मूल्य। आपको बताना है किस वर्ष से शुरू किया गया था, ठीक है। आपके ऑप्शन है 1964, 74, 54, 44, सभी 19 में है, ध्यान दीजिएगा। जय जवान जय किसान का नारा जितने लोगों ने भी सुना होगा वो इस बात को याद कर पाएंगे। तो 1964 और 65 के ड्यूरेशन की बात है जब एमएसपी स्टार्ट हुआ था, ठीक है, मिनिमम सपोर्ट प्राइस। इसकी एक्सप्लेनेशन भी मैं आपको बताऊंगा। खाद्यान्नों का न्यूनतम समर्थन मूल्य तृतीय पंचवर्षीय योजना में, तीसरी पंचवर्षीय योजना के दौरान वर्ष 1964-5 में कृषि मूल्य आयोग की स्थापना, कृषि मूल्य आयोग की स्थापना के साथ शुरू किया गया। तो कृषि मूल्य आयोग भी पता चल जाएगा और एमएसपी भी पता चल जाएगा। करंट में है तो आपको ये चीज़ें याद रखनी है, आपको अच्छा लगेगा। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। निम्नतम तापमान किसके द्वारा मापा जाता है? देखिए यहाँ पर पूछा है जो मिनिमम तापमान होता है, जो लोवेस्ट तापमान होता है, वो किसके द्वारा मापा जाता है। चार ऑप्शन है, आपको इसमें भरपूर तुक्का लगा लेना है। अगर आप तुक्का लगा पा रहे हैं या आप सोच रहे हैं तो आप वीडियो को पॉज करके इसमें आंसर करिएगा। इसकी एक्सप्लेनेशन के साथ इसको देखते हैं। अल्कोहल थर्मामीटर का उपयोग न्यूनतम ताप मापने के लिए किया जाता है। सबसे पहले तो ये वाली बात आपको याद रखनी है, अल्कोहल का हिमांक जो होता है वो बहुत कम, माइनस एक सौ बारह डिग्री सेल्सियस, समझ रहे हैं यहाँ पे माइनस में है और माइनस में 112 डिग्री सेल्सियस होता है, जबकि क्वथनांक को बोलते हैं बॉइलिंग पॉइंट, वो 78 डिग्री सेल्सियस होता है। इसलिए यह अधिकतम ताप मापने में उपयुक्त नहीं है, लेकिन इससे न्यूनतम तापमान मापा जाता है। तो क्या आप इस क्वेश्चन का आंसर समझ पाएंगे? क्या इसका आंसर ये वाला हो जाएगा, अल्कोहल थर्मामीटर? तो ये क्वेश्चन बड़ा अच्छा आपको लगा होगा। आप चाहें तो क्वेश्चंस को पढ़ते समय उसके स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, ठीक है, ये वाली बात आपको ध्यान रखनी है।
श्वेत प्रकाश कितने रंगों का मिश्रण होता है? आपने पढ़ा होगा कि कई कलर होते हैं जिनको हम कहते हैं इंद्रधनुष में जैसे सात कलर होते हैं, उन्हीं सात के बारे में, है ना, विबग्योर इसको कहा जाता है। इसी क्रम में ये होते हैं और हर बच्चा बच्चा इसको इसी तरीके से याद करता है। पूछा गया है जो वाइट सफ़ेद रंग का जो प्रकाश होता है, श्वेत प्रकाश कितने रंगों का मिश्रण होता है, तो आपको समझ जाना है कि सभी रंगों के मिश्रण से बनता है सफ़ेद, है ना। सात पलक कलर हैं, ये हैं चार और तीन सात। तो आप इसी में देख सकते हैं कि येलो है, ग्रीन है, ऑरेंज है, रेड है, ठीक है, वॉयलेट है, इंडिगो है, ब्लू है, ये कलर इसी के साथ के हैं। आंसर क्लियर है। अगला क्वेश्चन है ज्योग्राफी पार्ट से, जलवायु आधारित क्षेत्रों का वर्गीकरण किसके आधार पर किया जाता है? जलवायु आधारित क्षेत्रों का वर्गीकरण, समझ रहे हैं आप, जलवायु से अगर आप लगाएँ तो देखिए कहीं कई जगहों की जल, जलवायु जो होती है वो उष्ण कटिबंधीय होती है, शीत होती है, टेम्परेट होती है, ट्रॉपिकल होती है, सब ट्रॉपिकल होती है। तो उनका वर्गीकरण, उनका क्लासिफिकेशन कैसे किया जाता है? भूमध्य रेखा से दूरी, ऊंचाई, वर्षा, समुद्र से दूरी। तो इस क्वेश्चन का भी एक्सप्लेनेशन मैं आपको दूंगा, आपको इसका आंसर ध्यान रखना है, भूमध्य रेखा से दूरी, है ना। आप सभी को मालूम होगा जो हमारी अर्थ है, इसको थोड़ा ठीक कर लेते हैं पहले। अगर जो हमारी अर्थ है, है ना, जो हमारी अर्थ है उसमें से एक इक्वेटर लाइन जाती है जिसको हम ज़ीरो डिग्री या भूमध्य रेखा भी कहते हैं, तो उसी के उसी से दूरी के क्रम में मापा जाता है। एक्सप्लेनेशन पे ध्यान दीजिएगा, भूमध्य रेखा से दूरी के आधार पर जलवायु आधारित क्षेत्रों का वर्गीकरण किया जाता है। तो आपका आंसर तो यहाँ से क्लियर हो गया कि क्या भूमध्य दूरी के आधार पर जलवायु आधारित क्षेत्रों का वर्गीकरण होगा। भूमध्य रेखा पृथ्वी के सतह पर उत्तरी ध्रुव एवं दक्षिणी ध्रुव यानी कि साउथ हेमिस्फीयर नॉर्थ हेमिस्फीयर के से समान दूरी पर स्थित एक काल्पनिक रेखा, इमेजिनरी लाइंस हैं। यह पृथ्वी को उत्तरी और दक्षिणी गोलार्ध में विभाजित करती हैं। बिल्कुल बात सही है, बाकी बातें सामान्य तौर पर लिखी गई हैं, आप इसको देख सकते हो। हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। भारत में सबसे पुरानी नदी घाटी परियोजना है। जरा फटाफट से इस क्वेश्चन का आंसर कर लो, अगर नहीं कर पा रहे हो तो सोचो और वीडियो को पॉज कर लो। मैं इसका आंसर आपको बता देता हूं। जब भारत स्वतंत्र हुआ तो भारत ने 1948 में टेनेसी, टेनेसी या टेनेसी इसको बोला जाता है, टेनेसी नदी घाटी, टेनेसी नदी घाटी जो कि यूएसए की है, ठीक है, टेनेसी नदी परियोजना जो कि यूएसए की है, उसके आधार पर दामोदर नदी परियोजना को स्टार्ट किया था। किसको? दामोदर नदी परियोजना को स्टार्ट किया था। भारत में अगला क्वेश्चन है, भारत में तेल की पहली परिष्करणशाला यानी कि रिफाइनरी की ये बात, रिफाइनरी की ये बात हो रही है, रिफाइनरी परिष्करण, ऑयल परिष्करणशाला, रिफाइनरी, ऑयल रिफाइनरी स्थापित की गई थी। कौन सी? पहली, ठीक है, बरौनी में, विशाखापत्तनम में, डिगबोई में, मुंबई में। आपको ध्यान रखना है ये सभी तेल रिफाइनरी के लिए जाने जाते हैं। आंसर आपको मिल जाएगा डिगबोई। इसकी एक्सप्लेनेशन देख लो, डिगबोई जो कि असम में है, डिगबोई जो कि असम में है, रिफाइनरी की स्थापना असम ऑयल कंपनी लिमिटेड द्वारा 1901 में की गई थी। यह विश्व की सबसे पुरानी चालू रिफाइनरी है, है ना, जो है चालू मतलब स्टार्ट है, अभी तक चल रही है, थी तेल परिष्करण शालाओं में है, ठीक है। तो ये बात आपको ध्यान रखनी है। कौन सी आपकी हमने बात की है डिगबोई की, ठीक है। आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन है, छाया मंत्रिमंडल किसकी प्रशासनिक व्यवस्था विशिष्टता है? स्पेशल ध्यान देना इस वाले क्वेश्चन में। इंग्लिश में इसको कहते हैं शैडो कैबिनेट। क्या कहते हैं? तो इसको कहते हैं शैडो, शैडो कैबिनेट, ठीक है, शैडो कैबिनेट इसको कहते हैं कि शैडो, शैडो कैबिनेट किसकी प्रशासनिक व्यवस्था है। चार ऑप्शन है, संयुक्त राज्य अमेरिका की, फ्रांस की, ब्रिटेन की या जापान की। देखो शैडो मंत्रिमंडल का कॉन्सेप्ट या छाया मंत्रिमंडल का कॉन्सेप्ट है ब्रिटेन का। एक्चुअल में जो अपोजिशन पार्टी होती है, जो अपोजिशन पार्टी होती है मतलब जो विपक्षी पार्टी होती है, इसी को छाया मंत्रिमंडल शैडो कैबिनेट कहा जाता है। यहीं अगर आप फ्रांस की बात करो तो मैं आपको बता दूँ कि फ्रांस में इसे काउंटर कैबिनेट, काउंटर कैबिनेट कहते हैं। आ रही है इतनी बात समझ में, है ना। शेडो कैबिनेट जो होती है ना, शेडो कैबिनेट वो बिल्कुल सही से काम करती है। वो देखती है कि जो एक्चुअल मंत्रिमंडल है उस पर नज़र बनाए रखती है, उस पर दबाव बनाए रखती है। उसकी एक्सप्लेनेशन भी आपके सामने है, एक बार एक्सप्लेनेशन पढ़ लीजिए, आपको अच्छा लगेगा। छाया मंत्रिमंडल से तात्पर्य संसदीय प्रणाली में विपक्षी दल के नेता के नेतृत्व में गठित एक प्रवक्ताओं के समूह से है। तो शेडो कैबिनेट आपको ध्यान रखनी है, क्योंकि जब हम बात करते हैं ब्रिटेन की तो हमें याद आता है कि ब्रिटेन क्या है, ब्रिटेन से हमने पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट को, पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट को लिया है, पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट को लिया है, ठीक है। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मंडल आयोग रिपोर्ट किससे संबंधित है? आप ये क्वेश्चन अच्छे से जानते होंगे। मंडल कमीशन अपने टाइम का बहुत ज़्यादा फेमस कमीशन है, है ना। इस समय आप देखते हैं कि ईडब्ल्यूएस आरक्षण 2019 से स्टार्ट हुआ है, है ना। इसके लिए 103 अमेंडमेंट किया गया था, ठीक है, 103 अमेंडमेंट किया गया था। मंडल आयोग कमीशन की बात है, अन्य पिछड़ा वर्ग से, अनुसूचित जनजातियों से, अल्पसंख्यकों से या अनुसूचित जातियों से। तो आपका सीधा सीधा आप जान जाएंगे कि ओबीसी के बारे में ये बात कह रहे हैं, मंडल कमीशन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। बात कब की है? तो बात करते हैं जब जनता पार्टी की सरकार थी, मतलब 1979 में जनता पार्टी की सरकार द्वारा इसका एस्टेब्लिशमेंट किया गया। 1980 में कमीशन ने सरकार को अपनी रिपोर्ट सौंपी और वर्ष 1989 में तत्कालीन प्रधानमंत्री कौन, वीपी सिंह द्वारा इसे लागू किया गया। कब से लागू हुआ? 1983 से। तो तीन ईयर हैं। 79 में मंडल कमीशन आया, ओबीसी से रिलेटेड है। 80 में अपनी रिपोर्ट इसने दी, रिकमेंडेशन दी, और 1989 में प्रधानमंत्री वीपी सिंह द्वारा इसे लागू करने का प्रयास किया गया और इसे एट द लास्ट 1993 में लागू कर दिया गया। आगे चलते हैं, अच्छे क्वेश्चन की तरफ है। आपकी ये कॉन्सेप्ट बिल्ड करेंगे और अगर आपको ये पसंद आ रहा है तो आप ये वीडियो जरूर एक बार जरूर शेयर कर दीजिएगा और लाइक कर दीजिएगा, ठीक है। राज्य विधानसभा के सदस्यों की अधिकतम निर्धारित संख्या क्या है?
राज्य विधानसभा के सदस्यों की अधिकतम संख्या। हर स्टेट में कुछ ना कुछ विधानसभाओं में कुछ ना कुछ मेंबर होते हैं, वो 100 हो सकते हैं, 200 हो सकते हैं, इसी तरह से वो मैक्सिमम भी हो सकते हैं, है ना। तो हम देखेंगे कि कौन सी मैक्सिमम हो सकती है, तो बड़ा आसान आंसर है इसका, मैक्सिमम 500 हो सकती है, जबकि माना गया है कि जो मिनिमम है वो 60 से कम नहीं होनी चाहिए, लेकिन इसके अपवाद मौजूद होते हैं, वो विशेष परिस्थितियाँ हैं। अब किसी राज्य की जनसंख्या ही जब कम हो जाएगी तो विधानसभाओं में फ़र्क तो आएगा ही। बोला यहाँ पर कि 500 से अधिक नहीं हो सकती और न्यूनतम कितनी हो सकती है, तो बोला है 60 हो सकती है, और ये अपवाद भी आपको ध्यान रखना है। अच्छा, अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन थोड़ा सा बड़ा है, वीडियो को पॉज कर लो और अच्छे से पढ़ लो। ये मौसम चुनाव का है, यूपी में, उत्तराखंड में चुनाव होने जा रहे हैं। लोकसभा अथवा विधानसभा के किसी चुनाव प्रत्याशी की जमानत राशि कब जब्त कर ली जाती है, विशेष क्वेश्चन है, जरा ध्यान देना। चार ऑप्शन आपके सामने हैं, सभी में एक बातें लिखी हैं। इसमें डेटा एक बटा दो, इसमें जो डेटा है वो एक बटा चार है, इसमें एक बटा पाँच है और इसमें एक बटा छः है। बोला जब वह चुनाव जीतने में असफल हो जाता है, एक बटा दो ही मत उसको मिल पाते हैं। ये एक बटा दो यहाँ पर नहीं आएगा। जब वो चुनाव जीतने में वो चुनाव हार जाए तो क्या हो जाता है, उसकी जमानत राशि जब्त हो जाती है, क्योंकि यहाँ पर बात जमानत राशि की है। जब वह कुल मतदान के मत भी प्राप्त नहीं कर पाता, कुल मतदान के एक बटा चार भी, जो ये एक बटा चार यहाँ पर है वो यहाँ पर होना चाहिए। जब वह कुल मतदान के एक बटा एक बटा पाँच मत भी प्राप्त नहीं कर पाता, जब वह कुल मतदान के एक बटा छः मत भी प्राप्त नहीं कर पाता, मतलब उसको जो वोट शेयर है वो एक कंडीशन में वन फोर नहीं मिल पा रहा है, वन फाइव नहीं मिल पा रहा है या वन अपॉन सिक्स नहीं मिल पा रहा है। इसका आंसर हो जाएगा ये वाला। ठीक है, थोड़ा सा क्लियर करते हैं इमेज को और सबको समझाने की दोबारा से कोशिश करते हैं कि आप इसे आराम से समझ लो। देखो आंसर हो जाएगा ये वाला, जो ये वाली बात लिखी है ये आएगी यहाँ पर वन अपॉन सिक्स भी जब किसी को टोटल जो मत पड़े, वैध मत हो, उनका अगर एक बटा छः भी उसको नहीं पढ़ पा रहा है तो वह उसकी जमानत राशि जब्त कर ली जाएगी। अगला क्वेश्चन है house of the people. House of the people के बारे में यहाँ पर बोला जा रहा है, क्योंकि हमने आज शेडो कैबिनेट की बात की है, हाउस ऑफ द पीपल की बात यहाँ पर की जा रही है। को लोकसभा का नाम किस वर्ष दिया गया था? कौन सा नाम? लोक वर्ष का नाम, लोकसभा का नाम किस वर्ष दिया गया था? चार ऑप्शन हैं, बड़ा आसान सा ये क्वेश्चन है, 1954 इसका आंसर हो जाएगा। हम आज कॉमन नाम जानते हैं, हम उसे कहते हैं हाउस ऑफ द पीपल और उसका नाम है लोकसभा। लेकिन ये लोकसभा नाम पड़ा कब? तो ये 1954 में 14 मई के आसपास उसको ये दिया गया था, है ना। आज के लिए इतने ही क्वेश्चन थे। हमने क्वेश्चंस के साथ कॉन्सेप्ट को भी और उससे जुड़े हुए डेटा को भी ऐड करने की कोशिश की है। अगर आपको ये सेशन पसंद आया है तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। आप हमें फेसबुक, इंस्टाग्राम, टेलीग्राम और यूट्यूब पर फॉलो कर सकते हैं। Pathshala Rishikesh के सभी ऑफलाइन बैचेस पाठशाला में स्टार्ट हो गए हैं, तो आप एनरोल कर सकते हैं। Thank you very much.